तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा class 6 history chapter number 9 traders kings and pilgrims, इनके बारे में बिल्कुल डिटेल के साथ में इस चैप्टर को करने वाले हैं। मजा आएगा कहानी में, बहुत आसान सी स्टोरी है इस चैप्टर की। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ, इस चैप्टर के notes, textual question, MCQs, important question, ये सारी चीज़ें आपको लिखी हुई मिलेंगी, वीडियोस भी मिलेंगी। डिस्क्रिप्शन में पेज और Playlist दोनों का लिंक है, जरूर से चेक करना क्योंकि आपके लिए बनाया गया है, आप ही के काम आएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं Traders कौन होते हैं, किंग्स कौन हैं और पिलग्रिम्स कौन हैं। देखो, बेसिक क्वेश्चन होते हैं किसी भी चैप्टर के नाम के साथ। ये चैप्टर का जो नाम है वो कैसे बनाया गया है, क्या-क्या चीजें हमें जानने को मिलेंगी, वो चीजें देखो। पहले नंबर पे आ रहे हैं Traders. Traders वो लोग होते हैं जो ट्रेड करते हैं, यानी कि सामान लेना, उसके बदले कुछ दूसरा सामान देना, ये चलता था। यानी कि पैसे के बदले आप सामान ले रहे हो तो वो ट्रेडिंग होती है एक तरीके से, ठीक है। अब सेम जो है यहाँ पे आती है बात किंग्स की। किंग्स कौन है? वो लोग जिनका वो इलाका है, जो रूल करते हैं, ruler of a particular land mass is called kings. Last आता है पिलग्रिम्स। ये वो लोग होते हैं जो कहीं पर नहीं रुकते, ये भटकने वाले लोगों में से होते हैं, यानी कि ये तीर्थ यात्री होते हैं। जैसे कि आप कहीं पे किसी भगवान के मंदिर में चले गए कहीं दूर, तो आप क्या हो वहां पे तीर्थ यात्री हो, वैसे उन्हीं को बोला जाता है इंग्लिश में पिलग्रिम्स, ठीक है, याद रखोगे। अब यहाँ पे जो है इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे पॉइंट्स है, लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा आपका सिल्क रूट का, जो कि Traders के द्वारा इस्तेमाल किया गया था। इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे आगे जैसे जैसे वीडियो बढ़ती जाएगी। अब बात करते हैं चैप्टर के शुरुआत की। बताया जाता है इंडिया का जो साउथर्न पार्ट था, इंडिया जानते हो, इंडिया का कुछ नक्शा इन शॉर्ट बनाता हूं, बिल्कुल रफ डायग्राम, ठीक है, इससे रफ नहीं बन सकता, बस क्या ही बताएं आपको, ठीक है, ऐसा सा कुछ है। और इसका जो ये वाला हिस्सा ना, ये वाला हिस्सा, नीचे वाला हिस्सा, इसके ऊपर जो है कोस्टल एरियाज बहुत ज़्यादा है, यानी कि समुंदर के किनारे बहुत सारे हैं, यहाँ पे सी पोर्ट्स है। अब उस टाइम पे सी पोर्ट्स तो हो ना हो, लेकिन कोस्टल एरियाज के थ्रू उस टाइम पे भी ट्रेड किया जाता था। ये बात है आज से लगभग 2000 या 2500 साल के आसपास की, काफी लंबी पुरानी बात है। उस टाइम पे ट्रेडिंग होती थी, इंडिया के लोग थे वो बाहर के लोगों से ट्रेड किया करते थे। खास तौर पे रोमन जो एम्पायर था ना, रोमन, याद रखना ये एम्पायर जो है ना अपने टाइम का सबसे इंपॉर्टेंट एम्पायर रहा है, रोमन एम्पायर। रोम के लोग जो है यहाँ से इंडिया से ट्रेड किया करते थे। और सबसे आहा हा हा मजेदार चीज उनको क्या लगती थी, आप जान के मतलब शौक जाओगे, चौंक जाओगे कि उनकी जो सबसे फेवरेट चीज थी वो थी पीपर। क्या थी?
पीपर। अब आप बोलोगे ये पीपर क्या चीज होती है भाई, ये तो बता दो। काली मिर्च, इसको ब्लैक गोल्ड के नाम से भी ये लोग जानते थे। सोच सकते हो, एक ऐसी चीज पीपर, सिर्फ एक मिर्च, वो भी काली मिर्च, भारत की काली मिर्च रोमन एम्पायर में सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज थी उस टाइम की। अब तो पता नहीं कौन किसको क्या पसंद करता है, आजकल तो सबको मोबाइल पसंद है, बाकी चीजें देखी जाए बाद में। अब ये जो पीपर्स थी, इसी को ब्लैक गोल्ड के नाम से रोम के अंदर जाना जाता था। रोमन जो एम्पायर था वहां पे इसको जाना जाता था। ऐसा नहीं था इंडिया वाले सिर्फ पीपर बेचते थे, उनके अलावा जो है वो मेटल्स को जो है जैसे गोल्ड, सिल्वर, ये मेटल्स की भी ट्रेडिंग होती, जो मसाले थे और भी बहुत सारी चीज़ों की ट्रेडिंग होती। लेकिन ट्रेडिंग का एक बहुत अहम योगदान जो फोकस रहता वो था पीपर को लेके रोमन के साथ में, ठीक है। यहाँ पे कुछ प्रीमियम स्टोन्स की भी होती ट्रेडिंग, बहुत सारी चीज़ों की होती थी। अब यहाँ पे ना एक पंगा चल रहा था, पंगा कुछ अलग था। एक रिवर का नाम आता है यहाँ पे, रिवर वैली बहुत सारी थी, लेकिन कावेरी की जो रिवर वैली थी ना, कावेरी रिवर की, ये इसकी जो रिवर वैली थी वो बहुत ज्यादा अच्छी थी खेती करने के लिए, या फिर बोले तो जो लोग प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, जिनको पैसा चाहिए, अमीर होना है जल्दी से, तो वो लोग क्या करते, वो इस वाले हिस्से में रहा करते थे जो अमीर थे, कावेरी रिवर वैली, ठीक है। ये घाटी थी एक नदी की, और यहाँ पे बहुत अच्छी मिट्टी, बहुत ही फर्टाइल सोइल यहाँ पे मिलती थी। इसके चलते क्या हुआ, जो राजा लोग थे, अब राजाओं का क्या काम था, जहां से ज्यादा पैसा मिलेगा, जहां से ज्यादा फायदा मिलेगा, उधर हमला करके उस पर कब्जा कर लो। इस चक्कर में, कावेरी रिवर वैली के चक्कर में बहुत सारे जो राजा थे ना, उनके झगड़े होते रहते थे, हर रोज डिस्प्यूट, हर रोज डिस्प्यूट, आज उसने उसको मार डाला, आज उसके राजा का बेटा मर गया, आज उसका वो मर गया, ऐसे चलता रहता था सिर्फ इस जमीन को लेके। क्योंकि ये जो भी राजा इस जमीन पे राज करेगा वो शक्तिशाली राजा कहलाएगा। ऐसे नहीं कि दूसरे को हरा दिया शक्तिशाली बन गया, नहीं नहीं। होता क्या था, राज करना मुश्किल था। यहाँ पे इस रूट के ऊपर सबसे ज्यादा टैक्स इकट्ठा किया जा सकता था। जो ट्रेडिंग थी ना यहाँ से, ये जो जमीन थी यहाँ से जो खेती होती थी, ये ट्रेडिंग जो होती थी वो सबसे ज्यादा थी भारत के अंदर। सो इस वजह से इसकी बहुत ज्यादा डिमांड रहती। अब आप जानोगे यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने इसके थ्री, तीन जो है मेन चीफ रहे हैं, मतलब ज्यादातर उन्होंने ही जो है रूल किया है इस वाले एरिया पे। पहले थे चोल, ये जो है रूलर्स थे, एम्पायर्स थे इनके, ठीक है। पहले वाला कौन था, चोल।
दूसरा कौन था? दूसरा था आपका चीर, मतलब चीर, चीर, चीर वाला चीर, ठीक है ना। देखो एक चीज आपको बता देता हूं कि ये जो बुक है ना, आप बोलोगे भाई ये कैसे कैसे नाम आ रहे हैं हमारे चैप्टर में। ये जो बुक है आपकी, ये हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट होके आई है, ठीक है। तो जो शब्द हैं वो हिंदी के हैं, अब हिंदी में जो बुलाते थे वही जानेंगे। तो इन्होंने क्या किया, जो is M R what this that, इनको उड़ा दिया इंग्लिश में, बाकी जो नाम थे वो हिंदी में रह गए, वो रखने पड़े भाई, मजबूरी है, अब क्या कर सकते हैं। ये थे चोल, उसके बाद चोल के बाद चीर। अब आप पढ़ोगे ना, जब आप सोचोगे यार ये ऐसी कैसी स्पेलिंग्स आ रही हैं, तो ये इसी का नतीजा है। उसके बाद तीसरा था पांडे। तो ये तीन जो चीफ थे ना, जो तीन रूलर थे, उन्होंने इस वाले कावेरी डेल्टा वाले हिस्से पे बहुत अच्छा राज किया, मतलब लंबे समय तक ये टिके रह पाए। और टिके रहने का एक ही मतलब है कि ये पावरफुल हो गए। ये बात ऑलमोस्ट 2300 ईयर्स एगो की है, 2300 साल पहले की। आज ऐसा नहीं है, आज बहुत सारी ज़मीन फर्टाइल हो चली है, क्योंकि पहले जो है ना वो अलग सिस्टम था रिवर्स का, जो है ज़्यादा रिवर्स थी नहीं उस टाइम पे, और जो रिवर्स थी भी ना वो लिमिटेड एरिया में ख़त्म हो जाती थी। अब जो है रिवर्स फैल गई, धीरे धीरे टाइम बदलता चला गया, और आप देख ही रहे हो आजकल ये जो है ज़्यादा वैल्यू नहीं रखता है। हाँ वैल्यूएबल है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं रहा अब। अब यहाँ पे जो है उसके अलावा ये इन लोगों की जो है अलग अलग कैपिटल होती है, इन लोगों ने क्या किया, एक पैटर्न बना लिया। जैसे ये जो कावेरी रिवर है ना, ये जो मैप है बीच से में पड़ती है इसके, तो ये जो जमीन है, जमीन हो गई अंदर वाली साइड में, ठीक है, और ये नदी आ रही है इससे बहते बहते बाहर कोस्टल एरिया तक। तो इन्होंने दो कैपिटल बनाई जो राजा हुए वहां पे, एक अंदर वाली साइड, एक बाहर वाली साइड, यानी कि एक कोस्टल एरिया पे एक अंदर वाली साइड। अंदर वाली साइड में सामान और जो भी कुछ होता उगता वहां पे उसको लेते, और वहां बाहर वाली साइड से जो है वो ट्रेड किया करते थे, क्योंकि ट्रेडिंग का ऑप्शन था उनके पास, तो क्यों ना करेंगे, ट्रेड भी करते थे वो लोग, और अंदर से उनका फायदा उठाते उस जमीन का। और हाँ, ये कमाल की बात है, ये लोग इस टाइम पीरियड के दौरान टैक्सेस का जो टाइम पीरियड आ चुका था, जो किंग्स थे वो टैक्स इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन ये किंग्स टैक्स इकट्ठा नहीं करते थे। और इसका सिंपल रीजन क्या था मैं बताता हूं, क्योंकि यहाँ पे से जो चीजें उगती थी उसके, उसको अगर राजा को कोई बंदा गिफ्ट देगा, ठीक है, वो जो गिफ्ट था ना वो उनके टैक्स से ज्यादा आ जाता था और उनको जरूरत नहीं पड़ती थी, ठीक है। अगर वो लोग टैक्स लगा देते तो लोग उनको गिफ्ट नहीं देते और उनका कहीं ना कहीं लॉस होना था, फायदा नहीं होना था। तो इस वजह से ये लोग गिफ्ट की उम्मीदें रखते, कोई भी बंदा आता कि भाई साहब राजा के लिए कोई गिफ्ट लाए हो तुम, तो ऐसे गिफ्ट मांगे जाते थे वहां पे, नोट टैक्स, ठीक है। और गिफ्ट में मर्जी होती है, देना तो दे भाई, ना तो ना, मेरी मर्जी है, मैं दूंगा कि नहीं दूंगा, ठीक है। लेकिन समय जल्द ही बदलने वाला था।
200 साल ही बीते थे लगभग, कितने साल? 200 इयर्स। थोड़ा सा टाइम ही बीता था, 2100 साल पहले की बात है। यानी कि अब से जो ये चोर चाल पांडे चीर ये राज कर रहे थे ना, इनका साम्राज्य हिलने वाला था बहुत खतरनाक तरीके से। 200 साल के बाद कुछ ऐसा हो गया, डायनेस्टी आई एक नई, सातवाहन नाम की। किसकी? सातवाहन। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इस चैप्टर से, सातवाहन। ये नाम बड़ा अजीब है वैसे, मेरे को समझ में नहीं आया ऐसे नाम रखते क्यों थे ये लोग। सातवाह, सातवाहन, ठीक है। तो सातवाहन जो है ना, ये साउथ का हिस्सा था। कावेरी तो कावेरी, जो कोस्टल एरिया था सब पे इसी का राज हो गया। अकेला राजा जो पूरे कोस्टल एरिया, पूरी कावेरी, सब कुछ अकेला राजा बन गया ये। कौन? सातवाहन। वेस्टर्न इंडिया में इसकी पूरा जो है दबदबा बन गया था, मोस्ट पावरफुल किंग बन गया था उस एरिया का ये, मोस्ट इंपोर्टेंट रूलर भी रहा ये। और इसको जो है ना लॉर्ड कहा जाने लगा। लॉर्ड जैसे किंग होते थे ना, किंग से बड़ा हो जाता था। जब एक किंग जो है ना बड़ा बड़े इलाके पे राज करता उसको फिर लॉर्ड बुलाने लग जाते हैं। तो ये जो है इसको लॉर्ड बुलाया गया, लॉर्ड ऑफ दक्षिण पथ। दक्षिण का जो रास्ता था ना पूरा उत्तर से दक्षिण जाया करते थे सामान के लिए, क्योंकि उत्तर की साइड से जो है ना नॉर्थन एरिया से ट्रेड नहीं होता था। जो ट्रेड करना होता था ज्यादातर कोस्टल एरिया पे होता। कोस्टल एरिया दूसरे राज्य में जो ये रास्ता पूरा तय करना पड़ता था ना, कवर करना पड़ता, तो इस पूरे रास्ते पे जो साउथ साइड में जो रास्ता था उस सारे पे इसी का रूल था। और सिंपल सी बात है, जिस बंदे का रूल उस रूट पे होगा जहां से ट्रेड होना है तो गिफ्ट मिलेंगे, टैक्स मिलेगा, बहुत सारी चीजें मिलेंगी, जिसके चलते ये मोस्ट मोस्ट पावरफुल किंग बन गया था अपने टाइम का। अब बात आती है हमारे सिल्क रूट की। ये बात भी बहुत बहुत साल पुरानी है, बहुत ही ज्यादा, लगभग सात हजार साल। ये तो कुछ भी नहीं है भाई, छोड़ो इस बात को, ये छोटी सी बात है। सात हजार साल पहले, चलो मेरे साथ इस कहानी के अंदर क्या होता है, लगभग सात हजार साल पहले की बात है। एक व्यक्ति था चीन के अंदर, चाइना, चाइना वाला एक व्यक्ति ने एक कीड़ा था कोकून नाम का, उस कीड़े से कुछ बाल उतरे, बिल्कुल छोटे छोटे से, उनको उतारा और उतार के ऐसे बहुत सारे कीड़ों के बाल उतार लिए उसने, और उसने एक नया कपड़ा बना लिया। कपड़े का नाम रखा गया सिल्क। कमाल की बात यह है उस बंदे ने बना लिया और ये बात किसी को नहीं बताई। मतलब कोई रूलर होगा उस टाइम पे, ऐसे गरीब व्यक्ति के तो हालात थे नहीं ऐसे काम करने के, कोई होगा रूलर वगैरह, उसने करवा दिया होगा कुछ कह हुआ के पैसे वैसे करके जो भी किया होगा। लेकिन जो भी था हमको बस इतना ही पता है कि सात हजार साल पहले इस कहानी की शुरुआत हुई थी। अब उसने बना दिया एक कपड़ा, कपड़ा बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही मखमली, बहुत मतलब मजा आ जाए कपड़ा पहन के, ऐसा कपड़ा इसने बना दिया, वो भी सात हजार साल पहले। आजकल तो मिल जाएगा इजीली, लेकिन उस टाइम पे नहीं था। उस टाइम पे कपड़े मिलने मुश्किल थे और इस भाई साहब ने इतना खूबसूरत कपड़ा बना दिया। अब चाइना वालों ने ये बात छिपा ली लोगों से, दुनिया भर के अंदर किसी को कानों कान खबर नहीं हुई कि ऐसा कुछ हुआ वहां पे। लेकिन आखिर कब तक, कब तक छिपाओगे भाई तुम? एक दिन बात बाहर निकल गई। किसी दूसरे जो मतलब होते थे ना Traders, इन Traders ने कुछ कांड कर दिया। ये जो सिल्क नाम का जो कपड़ा था ना, ये कपड़ा बाहर ले गए दूसरे देश में बेचने के लिए। और एक ही एम्पायर आप जानते हो, रोमन एम्पायर है ना, इस पार्ट के अंदर बार बार आ रहा है जो कि, तो उस रास्ते से, जिस रास्ते से वो लोग गए ना कपड़ा लेके, वो उस रास्ते को कहा गया सिल्क रूट। ठीक है, ये याद रहेगा। अब ये जो रास्ता था ये तय करने के बाद जैसे वो रोम के अंदर पहुंचे, रोमन एम्पायर के अंदर एंट्री करी, उनके जो Kings थे, गरीब गरीबों की हालत नहीं थी खरीदने की, बहुत ज्यादा जो है करेंसी, कोइंस, गोल्ड, सिल्वर दे दे के उसको खरीदा जाता, मतलब बहुत ज्यादा महंगा था वो लिटरली। तो आम लोग पहुंच, आम लोगों की पहुंच से दूर था वो चीज। अब वहां के जो रूलर्स थे, Kings थे, उनको वो बहुत पसंद आ गया, वाह भैया वाह, क्या चीज बनाई है तुमने। और वहां पे जो है ना एक रॉयल्टी होती है ना, जैसे रोल्स रॉयल्स गाड़ी रखोगे तो आप अमीर हो भाई साहब, वैसे ही जो है यहाँ पे भी एक रॉयल्टी का सिंबल बन गया ये सिल्क का क्लोथ उस टाइम पे। और ये इस रूट के ऊपर अब दंगे मच गए, जैसे कावेरी के ऊपर दंगे मचे थे ना, कावेरी वालों ने क्या किया था, कावेरी एक ऐसा एरिया था जहां पे फर्टाइल लैंड थी और जो फूड था या फिर जो भी चीजें थी, खेती थी, एग्रीकल्चर थी, फार्मिंग थी, वो अच्छी होती सबसे, तो इस वजह से वहां पे प्रॉफिट ज्यादा निकलता। अब ये सिल्क रूट, इतना महंगा कपड़ा इस रास्ते से जा रहा है भाई, इससे इसी को पकड़ लो पहले नंबर पे। राजाओं ने हमले कर दिए उस रास्ते पे। नहीं ऐसे नहीं कि वह Traders को ही मार दिया और बोले कि कपड़ा तो हमें से ये आने दे इधर, ऐसे नहीं किया। उन्होंने कब्जा कर लिया उस जमीन पे, दूसरे राजा को घुसने नहीं दे रहे, फिर दूसरा राजा हमला कर रहा, और हमला Traders के ऊपर नहीं था, वो Kings के ऊपर था, ताकि उस जो रूट है उसके ऊपर उनका कब्जा हो सके। और अगर उन पे कब्जा हो गया तो जो सिल्क है इतना महंगा है, उसके बदले वो जो कोइन वोइन कुछ भी मिलेगा बहुत ज्यादा होगा, तो बहुत ज्यादा मतलब पैसा ही पैसा। और इसी वजह से दंगे भड़के बहुत तगड़े वाले सिल्क रूट को लेके, बहुत फेमस रूट है ये अपने टाइम का। धीरे धीरे जो है कुषाण आ गए मार्केट के अंदर, जो इंडिया से जो पाकिस्तान है ना, अभी पाकिस्तान है और उससे आगे थोड़ा एरिया है, तो उधर वाली साइड में जो है इनका रूल चलता था। इंडिया का भी कुछ हिस्सा था और पाकिस्तान का और उसके आगे का थोड़ा सा हिस्सा। तो उधर वाले एरिया पे जो है ना कुषाणों ने बहुत लंबा राज किया था, बहुत तगड़े वाला। तो वहां पे ज्यादा रिवेन्यू जो है वो सिल्क रूट में उन्हीं की हिस्सेदारी रहती और उससे अच्छा खासा प्रॉफिट वो निकाल लिया करते थे।
तो अब आप बोलोगे कुषाण की स्पेलिंग तो लिख दे भाई, ये अजीबोगरीब स्पेलिंग होती है, क्या करें, है ना। तो चलो मैं कुषाण की स्पेलिंग भी लिख देता हूँ। देखो अगर नोट्स आपको चाहिए ना, नोट्स मिल जाएंगे। नोट्स से क्या होता है, इजी रहता है पढ़ना इन चीज़ों को, तो देख लेना एक बार आप डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर से, सारी चीज़ें हैं आपके लिए बनाई गई है यार, आप जरूर से देख तो लेना एक बार। जो वीडियो का नाम है उस पर क्लिक मार देना, खुल जाएगा, नहीं खुलना है तो। अब बात आती है, सिर्फ ये इस दुनिया के अंदर नहीं था। चलो सिल्क की कहानी में मजा आया ना आपको, मैंने इंटरेस्टिंग बनाने की बहुत कोशिश करी। अब इसके बाद आती है बुद्धिज्म, महात्मा बुद्ध, जिसको हम बहुत लंबे टाइम से रीड करते आ रहे हैं, जिसकी स्टडी करते करते हम पक चुके हैं। अब हमें पता चल चुका है कि ये जो बंदा था सिद्धार्थ गौतम महात्मा बुद्ध जो बन गया, इसका जो व्यापार था यानी कि इसकी जो नॉलेज थी वो वर्ल्ड वाइड फेमस होती चली गई। किसकी? Buddhism, B U double D H I S M, Buddhism. लोगों ने क्या किया, पहले तो कुछ किताबें थी, एक बड़ी किताब लिखी गई थी जो कि दुनिया भर के अंदर फेमस हुई थी, और सबसे ज्यादा जो रूल था ना, अहम योगदान था वो कुषाण जो रूलर्स थे उनका था। और कुषाण का रूलर था एक कनिष्क। क्या नाम था रूलर का? कनिष्क। ये जो कनिष्क नाम का रूलर था ना, कुषाणों का राजा था ये, लगभग 1900 साल पहले की बात है ये, 1900 इयर्स एगो। तो यहाँ पे किताब लिखी गई थी, किताब का नाम था बुद्ध चरित। देखो ये बुद्धा मत पढ़ने लग जाना इसको, ठीक है, बुद्ध चरित है ये, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन में ऐसा ही होता है। बुद्ध चरित ये किताब लिखी गई कनिष्क के दरबार में। कोई एक बंदा था जिसका नाम था अश्व घोष, उसने लिखी थी। और उसके दरबार जो है ना, जो राजा किंग जो कनिष्क था, उसके दरबार में ऐसे बहुत सारे लोग थे। अब ये जो किताब थी बुद्ध चरित, ये बहुत फेमस हो गई वर्ल्ड वाइड, और लोगों ने बुद्ध धर्म को अपनाना जो नॉर्मल सा प्रोसेस था, लेकिन इस ज्ञान को प्राप्ति के बाद, इस बुक के लिखे जाने के बाद में बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने जो है धर्म परिवर्तन, जो भी कुछ एडॉप्शन था, जो भी कुछ करना था वो किया, और जो कि बहुत अच्छी बात थी इनके लिए, तो अच्छी बात थी। और ये इसके दरबार में रहा करता था, कोई मंत्री होगा इसके दरबार में। उसके अलावा जो है यहाँ पे बताते हैं new form of Buddhism known as Mahayana, एक नई टेक्नोलॉजी <laughs> निकल के आ गई महायाना। मतलब कि ये जो महायान है ना, याना नहीं है ये यान है, महायान। महायान नाम से है ना, जो जैसे बुद्धिज्म चल रहा था कि बुद्ध रिलीजन को अडॉप्ट करो अडॉप्ट करो, इसका नाम बदल दिया, पता नहीं क्या सीन हुआ बीच में। महायान नाम से कुछ अलग ही अपने चर्चे चल पड़े लोगों के बीच में, पता नहीं क्या ही सीन हुआ। तो एक नई फॉर्म बन के आ गई इसकी बुद्ध, बुद्धिज्म की, मतलब टेक्नो जो अंदर की बात है वो सेम ही थी, बाहर नाम बदल दिया बस उसका।
ये भी हुआ था। अब यहाँ पे जो है ना, ये जो कुषाण लोग थे, मैंने मैंने बताया आपको जो ये पाकिस्तान का एरिया, भारत का बाहरी एरिया, कश्मीर वाली साइड का, तो उधर वाले एरिया पे ये रूल क्या करते थे। तो यहाँ पे बताते हैं मथुरा और इसके अलावा जो है तक्षशिला, ये इनके बड़े सेंटर्स थे। और हमें कमाल की बात ये नहीं है कि ये सारी चीज़ें हैं, हमें कमाल की बात ये पता चली हिस्ट्री से कि ये जो दो सेंटर थे, मथुरा आप जानते हो, मथुरा काफ़ी फेमस था अपने टाइम में, उस टाइम पीरियड के दौरान, और आज भी फेमस है बाकायदा अपनी स्कल्पचर्स के लिए। स्कल्पर सॉरी स्कल्पचर्स क्या होते हैं, जैसे पेंटिंग वेंटिंग, मूर्तियां बनाना, तो उनके लिए। उसके अलावा जो है ड्राइंग और ये जो है रिलीजन टेम्पल्स, मोंक्स, मोनेस्ट्रीज, ये सारी चीज़ों के लिए ना बहुत फेमस रहा ये पुराने टाइम से ही। कौन अब इसके अंदर जो है मथुरा के अंदर इतनी सारी चीजें थी और कुषाण लोगों का उस पर रूल था, ठीक है। तो ये सारा सीन जो है कुषाणों की मदद से ये बुद्धिज्म फैल गया बहुत तगड़े वाला। उसके अलावा जो है यहाँ पे ज़्यादातर हमें पेंटिंग्स मिलती है, कुछ मतलब स्कल्पचर्स मिलते हैं बेसिकली, ऐसे पूरा मतलब कलाकारी कर रखी है, उसके ऊपर फोटो नहीं छाप रखी, बना रखी है वो पत्थर से पूरी, ऐसे मतलब पेड़ छाप दिया पीपल का, उसके नीचे कुछ बैठा दिए इंसान से, वो पता नहीं कितना ही टाइम लगाया होगा उन बंदों ने बनाने के लिए उस स्कल्पचर्स को। तो वो तो हम का, क्या ही जाने, हमें ने बनाया तो है नहीं, हमें तो मिल गए बस। उसके अलावा जो है तक्षशिला भी एक बड़ा सेंटर था जो कि पाकिस्तान के आसपास पड़ता है। The second change was a belief Buddhist was. यहाँ पे जो है लोगों ने अब धीरे धीरे जो है ज्ञान की प्राप्ति करनी स्टार्ट कर दी। अब ये बुक बुद्ध चरित्र फेमस हो गई। उसके अलावा जो है ना लोगों ने अपने आप भी ज्ञान की प्राप्ति करी, ऐसे धीरे धीरे वो ज्ञान लोगों का बढ़ता गया, उनको एनलाइटमेंट मिल गई। तो उसके ऊपर जो है उन्होंने महात्मा बुद्ध की कृपा बताई और ऐसे करते करते ये जो बुद्ध धर्म था, बुद्धिज्म था, ये वर्ल्ड के अंदर फेमस हो गया। ये भारत का जो एक रिलीजन था छोटा सा, वो वर्ल्ड वाइड फेमस हो गया। अब क्या होता है, जब कोई भी चीज एक एरिया से निकल के बाहर की दुनिया में जाती है, जैसे पीपर था यानी काली मिर्च थी, भारत से गई रोमन एम्पायर में जाते ही फेमस, सिल्क गया मतलब चाइना से और रोमन एम्पायर में जाके फेमस। लेकिन क्या वो सिर्फ रोमन एम्पायर में फेमस हुआ? नहीं नहीं, फेमस अलग जगहों पे भी हुआ, लेकिन रोमन वालों ने कुछ ज्यादा ही खरीद लिया, भाई हम तो अमीर है, आने दे आने दे, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, ऐसा सीन था उनका। लेकिन अब क्या हुआ, भारत की कोई चीज चाइना में जाके फेमस हो गई और अड़ोसी पड़ोसी सब देशों में। लेकिन रोमन वाले लोग हैं ना, इन पैसे के चक्कर में तो ज्यादा रहते थे, वो अच्छी चीजें चाहिए थी, लेकिन उनको इस, इनसे ज्यादा मतलब था नहीं और चाइना में ज्यादा चलता था ये। तो ये जो बुद्धिज्म था उसको देखने के लिए चाइना से बहुत सारे लोग आए। यहाँ पे कुछ नाम बता रखे हैं चाइनीज, और ये जो है पिलग्रिम, चाइनीज पिलग्रिम्स आए, ठीक है, पिलग्रिम्स यानी कि तीर्थयात्री, जो बुद्ध के धर्म और उसको लेके जो है नॉलेज एनलाइटमेंट एनलाइटमेंट की प्राप्ति के लिए यहाँ पे आए थे इंडिया के अंदर। तो चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम नाम है फाशी हैन, ठीक है, अजीब नाम है, कोई बात नहीं, याद रखना है तो रख लेना यार, क्या फर्क पड़ता है, आ गया चला गया वो तो बस आप पढ़ते रहो, जो याद रहे अच्छी बात है। देखो बंदे का नाम था फासियन, शुक्र है इंग्लिश में समझ में आता है, हिंदी में समझ में भी नहीं आता। अब उसके अलावा जो है यहाँ पे ये आया था, उसके बाद में जो है स्वान चैंग आया, क्या आया, स्वान जैंग, ये नाम वहाँ वहाँ के जो लोग हैं ना वो ऐसे ही नाम रखते हैं जीवों से, सब में ऐसा ही मिलता है आपको। उसके अलावा जो है यहाँ पे आई क्विंग आया, ज्वैंग जैंग आया, अब पता नहीं कितने सारे लोग आते गए, लेकिन कोई बात नहीं, हम ज़्यादा नाम रटेंगे नहीं, हम बात करेंगे जुआन जैंग की। अब ये वो बंदा था जिसने जो है ना बुद्ध की बहुत सारी चीज़ें उठा के ले गया भारत से, चोर नहीं था ये, कहीं आप उसको चोर समझ के बैठ जाओ, ये चोर नहीं था। इसने क्या किया, इसने जो भारत से लेके गया ना बहुत सारे जो रिटर्न दस्तावेज थे वो लेके गया, बहुत सारे जो स्कल्पचर मिले उसको बुद्ध धर्म से रिलेटेड वो उठा के ले गया, पूछ के ले गया होगा, पैसे वैसे दे के कुछ भी किया होगा उसने, लेकिन बहुत सारी चीजें अपने साथ ले गया। और क्या किया उसने, जो वो थे ना वो लिख, लिखे हुए लेके गया था जो कुछ कागज कागजात, तो उनको जाके जो संस्कृत थी उस टाइम पे संस्कृत चलती, हिंदी नहीं थी, प्राकृत संस्कृत चलती थी, उसको चाइनीज में ट्रांसलेट कर दिया और ट्रांसलेट करके वहां के लोगों को बुद्ध धर्म अपनवा दिया। मतलब वो लोग भी अब बुद्धिज्म के चक्कर में पड़ चले थे। तो कमाल का बंदा था ये, पता नहीं क्या ही करना चाहता था। देखो यहाँ पे बताया जाता है कि यहाँ पे ये बुद्धा मेड ऑफ गोल्ड, ये स्टैचू लेके गया, statue of Buddha made of gold, silver, sandalwood, यानी लकड़ी, सोना, चांदी, इनके स्टैचूज बनाए गए थे, उनको लेके गया। एंड ओवर 600 मैनुस्क्रिप्ट्स, ये जो हाथ से लिखी हुई मैनुस्क्रिप्ट होती है, हाथ से लिखे हुए दस्तावेज, ठीक है, एक होता है प्रिंटिंग तो मशीन थी नहीं उस टाइम पे, हाथों से लिखा जाता सब कुछ, तो manuscript, manuscript loaded of on the back and 20 horses over 50 manuscripts were lost when the boat on which the crossing the Indus capitalized। यानी कि क्या हुआ था, वो 600 जो है मैनुस्क्रिप्ट, जैसे एक कागजात हो गया, ये कागजात हो गया एक, तो ऐसे ऐसे 600 कागजात अपनी पीठ के ऊपर लाद के ले गया। अब पीठ थी कि क्या था ऐसे मत सोचना, वो उस अपने साथ 20 घोड़े 20 हॉर्सेस लेके चल रहा था, उनके ऊपर लाद रखा भाई, मतलब सोच के देखो एक बड़ा सा मतलब ट्रेडर जा रहा वैसे लग रहा था। और वो बंदा क्या हुआ, जब इंडस रिवर पार कर रहा था ना, नाव पलट गई उसकी बेचारे की, सब कुछ तो नहीं बहा, बच गया, अच्छी बात है। 50 मैनुस्क्रिप्ट वहां पे बह गए पानी में ही। बहुत मेहनत से बेचारे ने इकट्ठा किया, अपना सफर कंटिन्यू किया, सोच रहा था जहाज से जाने की, एक भयंकर तूफान आ गया, भयंकर वाला बिल्कुल। सब लोगों ने अपना सामान उठा उठा के, अब जहाज डूब जाएगा तो जान नहीं बचेगी, तो क्या घंटा करेंगे इन मैनुस्क्रिप्ट का, इन पे मतलब जो ड्राइंग्स है या फिर जो भी कुछ उठा के ले जा रहा स्टैचू वगैरह, क्या करेंगे इनका।
सबने अपना अपना सामान उठा उठा के समुद्र में फेंकना शुरू कर दिया, जहाज बच जाए हमारा भाई, कुछ भी हो जाए जहाज बच जाए बस। लेकिन इसने क्या किया, इसने जो सामान अपने साथ लेके गया था ना, अपने साथ का मतलब जैसे कपड़े हो गए या फिर जो भी चीजें हैं रास्ते में जरूरत पड़ती है, उनको उठा के बाहर समंदर में फेंक दिया। और जो ये पेंट स्टैचूज थे ये ये सारों को संभाल कर रखा ताकि चाइना में जाके इनको फैलाना है भाई, चाहे कुछ हो जाए। इसने अपनी पूरी जिंदगी इसमें निकाल दी। कमाल का बंदा था, बिग सल्यूट टू जैन जोंग, <laughs> जो भी नाम है इसका, जैन जैंग, तो कमाल का बंदा था ये। अब दुनिया भर में क्या सिर्फ बुद्धिज्म ऐसा चल रहा था? आपने जैन धर्म के बारे में पढ़ा, जैन लोग भी आ गए थे। अब यहाँ पे एक चीज और आ गई, हिंदू लोग क्या करेंगे, भक्ति करेंगे, भक्ति, बम भोले, शिव शक्ति, महेश्वरी, पता नहीं कौन कौन से भगवान आ गए, ऐसे बहुत सारे देवता। अब एक वर्ड बार बार यूज करना पड़ेगा अगर आप Question Answer लिखते हो, उसका नाम है, उस जो वो वर्ड है वो है आपका deities, D E I T I E S, ये होते हैं, इसको बोला जाता है देवी देवता, ठीक है ना। क्या बोला जाता है, देवी देवता, इस नाम है मतलब इंग्लिश में जो बोलते हैं देवी देवता। लोगों ने जो है देवी देवताओं की पूजा करनी शुरू कर दी, यानी कि they start praying of the मतलब वेरियस डाइटीज, बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा शुरू कर दी, लाइक शिव, विष्णु और दुर्गा, ऐसे बहुत सारे भगवान बन गए। और आज तो पता नहीं कितने करोड़ों बना रखे हैं, पता नहीं पुराने टाइम से चलते आ रहे हैं या फिर अब बना दिए, मुझे नहीं पता इस चीज के बारे में। यहाँ पे जो है लोगों को पता लगा भगवत गीता के बारे में, उसके उपदेश के बारे में, भगवान श्री कृष्ण ने जो उपदेश दिया था उसके बारे में उनको पता लगा और उनको एनलाइटमेंट मिल गई, मजा आ गया उनको भी। और इस चीज को लेके वो उनकी प्रार्थना करने लगे, उनके जो है रूल्स को फॉलो करने लगे जैसा कि उसके अंदर बताया गया था। यानी कि एक तरफ बुद्धिज्म चल रहा है, जैन धर्म कहीं ना कहीं विलुप्त होता जा रहा है समय बीतने के साथ में, लेकिन बुद्धिज्म के साथ में एक भक्ति जो ये डायलिटी डाइटीज थे, यानी कि देवी देवताओं की पूजा थी, वो स्टार्ट हो चली थी, ठीक है। ये सीन पूरा पलटने वाला था, यानी कि बुद्धिज्म की भी कहीं ना कहीं फीका ना पड़ जाए डाइटीज के चक्कर में। और आज आपको पता ही है किसकी ज्यादा पूजा होती है, आप कमेंट्स में बताना, बुद्ध धर्म की या फिर हिंदू देवी देवताओं की। समय बीतता गया और आगे जो है समय बीतने के साथ में सब बदल गया। ऐसे ही सेम इसी टाइम के बात है 2000 साल पहले की। अब ये चीज़ बतानी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आने वाली क्लासेस में आपके बहुत काम आएगी। आज से लगभग 2000 साल पहले की बात है, 2000 साल पहले, ठीक है, एक व्यक्ति का जन्म हुआ। व्यक्ति का नाम था जीसस। क्या नाम था व्यक्ति का? जीसस।
क्राइस्ट। ये वो व्यक्ति था, आपको शायद नहीं पता होगा, इसको सर्च मार के देखना, पता लग जाएगा गूगल पे, जीसस क्राइस्ट। ये वो व्यक्ति था जिसने बता दिया कि मैं तुम्हारा उद्धार करने के लिए पैदा हुआ हूं, मैं भगवान हूं, पूजा करो मेरी। जिंदे जी अपना ऐसे बोल दिया था और इसको किसी राजा ने सूली पे टंगवा दिया इस बात को लेके। मतलब ऐसे आपको एक पेंटिंग मिलती है, मतलब लोग पूजा करते हैं, इंडिया में नहीं चलती है चीज़, बहुत कम है, लेकिन फॉरेन कंट्रीज में इसी की पूजा की जाती है। आपको एक ऐसा टी टाइप का सिंबल मिलेगा यहाँ पे जो है ना, एक व्यक्ति को लटकाया होगा ऐसे करके, ठीक है, ये लटक गया ऐसे सा, तो ऐसे कुछ लटका दिया था उसको और सूली पे टांग दिया, मतलब ऐसे मरवा मरने तक के लिए ऐसे छोड़ दिया था। बहुत ही दर्दनाक मौत हुई थी। और वो लोग जो है ना उसकी पूजा करते हैं वहां पे, जो मतलब इंडिया को छोड़ के जो दूसरी कंट्रीज है, अमेरिका, इंग्लैंड, उस साइड में इसकी बहुत पूजा की जाती है जीसस क्राइस्ट की। इसका जन्म हुआ था आज से लगभग 2000 साल पहले, ठीक है, ये चीज याद रखने की है। और इसके जो बातें थी जो इसने बताई थी, ज्ञान दिया था लोगों को, वो ऑलमोस्ट सिमिलर था हमारे बुद्ध धर्म के रिलेटेड या फिर जैन धर्म वालों की जो बातें थी ना, उनके जैसा सही ज्ञान इसने भी दिया था जीसस क्राइस्ट ने। लेकिन ये जो है ना, ये चीज मैं इसीलिए नहीं बता रहा कि एक कहानी है और कहानी का पता लगे कि ऐसा ऐसा भी था, नहीं नहीं, ये क्या होता है, एक वर्ड आएगा बार बार बीसी, ठीक है, क्या आएगा बीसी, कोई भी टाइम पीरियड लिख देंगे और बीसी लिख देंगे उसके पीछे। वो क्या मतलब होता है उसका कि बिफोर क्राइस्ट, ये जो जन्म हुआ था ना आज से 2000 साल पहले लगभग, और उससे कितने साल पहले क्राइस्ट जो है ना, क्योंकि ये बुक्स जो है हमने नहीं लिखी, हिस्ट्री जो है आने वाले समय में आप हमारी हिस्ट्री नहीं पढ़ोगे, ये चीज ध्यान रखो। आने वाली क्लासेस जैसे जैसे आएंगी ना, आप इंडिया की हिस्ट्री छोड़ के किसी दूसरी कंट्री की हिस्ट्री पढ़ रहे होगे, मुझे नहीं पता क्यों पढ़ा रहे हैं बुक वाले, लेकिन जब दूसरी कंट्रीज जहां पे जीसस क्राइस्ट को भगवान माना जाता था, अब इंडिया में तो भक्ति चल रही है, डाइटीज जुआन जुंग जो है बुद्धिज्म फैलाता फिर रहा है चाइना में, लेकिन इंग्लैंड, अमेरिका, उन कंट्रीज के अंदर, यूरोपियन कंट्रीज के अंदर जो है क्राइस्ट ने तहलका मचा रखा था, उसी की हवा थी, और इसी वजह से वहां का टाइम पीरियड जो लिखा गया ना, जो टाइम लिखा गया वो बीसी बिफोर क्राइस्ट लिखा गया, उसके बाद का है तो आफ्टर क्राइस्ट या फिर बिफोर क्राइस्ट, और अभी की बात तो ऐसे ही 1800 1700 से लिख देते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो टाइम पीरियड है ना वो बीसी में मिलेगा आपको। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है जानना, ठीक है ना, तो इसको याद रखना बीसी बिफोर क्राइस्ट। आप सोचोगे कि बार बार आएगा बीसी बीसी, यार ये बीसी क्या चीज़ आ गई बीच में, तो ये जीसस क्राइस्ट का टाइम पीरियड है जिनका जन्म 2000 साल पहले हुआ और 2000 से उतने साल पहले वो हुआ था। जैसे कि एग्जाम्पल देता हूं, 550 बीसी, ठीक है, 550 बीसी। इसका मतलब ये है कि 550 साल, इसके 550 साल पहले, यानी कि लगभग 2500 साल पहले की बात है ये। ऐसे नहीं लिखेंगे, अब तो बता रहे हैं आपको कि 2500 साल पहले, वो लोग लिखेंगे 550 बीसी। आप सोचते रहोगे मतलब जन्म हुआ तो हुआ कब था ये, है ना, तो कंफ्यूज नहीं होने का। जीसस क्राइस्ट याद रखना, ये छोटी सी स्टोरी भी मैंने आपको बता दी है जो कि बुक के एंड में आपको दे रखी थी और एक्स्ट्रा नॉलेज भी दे दी है। चलो ये था आपके चैप्टर में, उम्मीद है चैप्टर भी समझ में आ गया होगा आपको। अब वीडियो करते हैं खत्म। मैं कवर करने वाला हूं क्लास 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट की videos Hindi medium, English medium दोनों में कराएंगे। और इंतजार किस चीज का कर रहे हो, सब्सक्राइब कर लो अभी के अभी, साथ में घंटी दबा लो ताकि कोई भी अपडेट आए आपको टाइम से मिल जाए।